आगामी लोकसभा चुनाव 2024 के लिए बिहार में एनडीए की सीटों को लेकर के हुए बंटवारे के बाद केंद्रीय मंत्री और चिराग पासवान के चाचा Pashupati kumar paras ने आज मोदी कैबिनेट से इस्तीफा दे दिया। आपको बता दें कि इसकी घोषणा पारस ने मंगलवार को दिल्ली में आयोजित एक प्रेस वार्ता में दी है। पारस ने कहा कि उन्होंने केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे दिया है। दरअसल सोमवार की हुई सीट बंटवारे में Pashupati Paras को बिहार में एक भी सीटें नहीं मिली, जिसके बाद से यह माना जा रहा था कि वह किसी भी वक्त एनडीए का साथ छोड़ सकते हैं। जहां पारस ने अपनी नाराजगी जाहिर करते हुए मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे दिया है। पारस की एनडीए में सीटों को लेकर के क्यों बात नहीं बनी, इसको लेकर के हालांकि उन्होंने कोई बयान नहीं दिया है। महज दो मिनट से भी कम समय में उन्होंने अपनी बात कही और पत्रकारों के सवाल का जवाब दिए बगैर ही निकल गए। पत्रकारों से बात करते हुए Pashupati kumar paras ने कहा कि मैंने बिहार में सीटों को लेकर के इंतजार किया, कल सीटों को लेकर के घोषणा हुई, मैंने ईमानदारी के साथ एनडीए की सेवा की, मैं पीएम का शुक्रगुजार हूं। वहीं पारस के इस्तीफे के बाद अब सवाल उठने लगा है कि आखिर पारस किस खेमे का रुख करेंगे, इसको लेकर के उन्होंने कुछ भी नहीं इस समय कहा है। आपको बता दें कि इस समय पारस गुट के पास पांच सांसद हैं, लेकिन बिहार में उन्हें एक भी सीट नहीं मिली है। इसी को लेकर के पारस नाराज चल रहे हैं। सूत्रों के हवाले से खबर ये भी आ रही है कि हाजीपुर से Pashupati kumar paras अपने भतीजा चिराग पासवान के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे। वहीं पारस के इस्तीफे के बाद अब कयास लगाए जा रहे हैं कि Pashupati kumar paras महागठबंधन में शामिल हो सकते हैं। अब आने वाला समय मालूम चलेगा कि Pashupati Paras का क्या स्टैंड होता है, क्या वो महागठबंधन में शामिल होंगे या फिर निर्दलीय ही चुनाव लड़ेंगे। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए inkhabar bihar के साथ।